हेलो फ्रेंड्स, आप सबको के एफ सी ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है और हैप्पी नवरात्रि सबको हमारी तरफ से। चलिए आज एक स्वीट डिश बना रहे हैं जो कि अभी तो नवरात्रि के लिए सबके घर में कुछ ना कुछ मिठाई वगैरह बनेगा और प्रसाद के रूप में भी कोई कुछ ना कुछ मिठाई बनेगा। अभी मैं ये जो रेसिपी आपको शेयर करने जा रही हूँ, ये बिल्कुल आसान है और घर का कुछ ही सामान से, दो तीन सामान से बन के रेडी हो जाएगा और ये मॉइस्ट पूरा है, बिल्कुल हार्ड नहीं है। उसका भी तरीका मैं आपको बताऊंगी क्यों ऐसा मॉइस्ट हुआ है। लास्ट तक बने रहिए, अगर रेसिपी पसंद आएगा तो लास्ट में एक ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए अभी हम इसको बनाने का तरीका देख लेते हैं। अभी मैं ये जो चना दाल है उसको अच्छे से वॉश करके चार पाँच घंटा के लिए भिगो के रख ली थी। भिगोने के बाद भी एक दो वाटर जो है एक दो बार उसको अच्छे से वॉश कर दी हूँ। अभी ये हमारा मेजरिंग कप जो आता है वो वन कप वाला, उसमें पूरा भर के वन कप चना दाल है मेरा। अभी इसको हम ग्राइंडिंग जार में उसको ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको अभी पल्स मोड में उसको चलाएंगे। जो थोड़ा सा चला के थोड़ा सा बंद कर लेंगे, थोड़ा सा चला के थोड़ा सा बंद कर लेंगे, इसको पल्स मोड बोलते हैं। अभी ये जो एक एक दाना जो रह गया है, दाल जो गोटा गोटा रह गया है, उसके लिए कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि ये जब फ्राई होगा तब वो अच्छे से कुक हो जाएगा। अभी एक ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में। और मैं यहाँ पे एक पैन, फ्लैट पैन एक ले ली हूँ, वो गर्म हो जाने के बाद यहाँ पे देखिए जो एक कटोरी तेल में लिया हूँ, एक कटोरी से थोड़ा सा कम तेल में लिया हूँ यहाँ पे। और उससे भी मतलब बहुत थोड़ा सा ही तेल में ये फ्राई होने वाला है। आपको मैं फिर से इसी कटोरी में डाल के दिखाऊंगी कि कितना तेल हमारा यूज हुआ है और कितना बचा है। अभी ये जो तेल है मेरा थोड़ा ज़्यादा हाई हीट थोड़ा ज़्यादा हो गया था, इसलिए मैं दो मिनट के लिए फ्लेम को ऑफ कर दी। जब तेल थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर में आया तभी मैं इसको डाल रही हूँ। अभी इसको हम लोग हाथ से ऐसे दबा के फ्लैट करके, ये जो बड़ा सब जो है चना दाल का बड़ा भी तो इसको बोलते हैं ना, इसको आप खाली भी ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन इसमें मैं नमक नहीं मिलाया हूँ क्योंकि हम तो स्वीट डिश बना रहे हैं ना इसमें, इसीलिए मैं नमक नहीं मिलाया हूँ। इसको आप फ्लैट करके डालेंगे जैसे कि ये इवनली अच्छे से पक जाए। और इसको थोड़ा सा जब नीचे वाला सेट हो जाएगा तभी आप दूसरे तरफ उसको पलटिएगा। अभी इसको हम लाइट ब्राउन होने तक उसको पकाएँगे, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, नहीं तो जो बर्फ़ी है उसका कलर ही कुछ अलग हो जाएगा। जब ये थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो जाएगा तभी इसको और थोड़ा देर के लिए उसको पकाना है, बस उतना जो ब्राउन कलर आएगा उतना ही काफ़ी है ये बर्फ़ी के लिए। अगर आप चाहें तो बर्फ़ी का कलर अगर ऑरेंज वगैरह या रेड वगैरह रखना चाहते हैं तो चाशनी जब बनाएंगे तभी आप थोड़ा सा फूड कलर डाल सकते हैं। अभी देखिए हमको ये परफेक्ट जो ब्राउन है इतना ही पर चाहिए हम लोगों को। तो इसको अभी मैं सबको निकाल दूंगी। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना तेल मेरा बचा है। बिल्कुल आ, मतलब दो चम्मच जैसा तेल यहाँ पे यूज हुआ है। आप तो देखे होंगे जब मैं डाली थी कटोरी में कितना तेल था। मैं अभी इसको निकाल के फिर आपको दिखाऊंगी कितना तेल हमारा बच गया है। इसको आप ऐसे भी बड़ा जैसे बनाते हैं ना, थोड़ा सा नमक इसके ऊपर छिटक के भी आप ऐसे बड़ा का मज़ा भी ले सकते हैं, जो चना दाल का बड़ा होता है। अभी ये देखिए अच्छे से हम लोगों का कुक हो गया है, अच्छे से ब्राउन आ गया है, ज़्यादा ब्राउन नहीं है, जितना हमको बर्फ़ी के लिए चाहिए उतना ब्राउन हो गया है। अभी इसको हम तोड़ के रख देंगे ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। अगर गरम गरम डालेंगे तो ग्राइंडर ख़राब हो जाएगा तो सब गाली बकेंगे, <laughs> आप सबका ग्राइंडर भी ख़राब हो गया तो आपका घर वाले सब गाली देंगे। और यहाँ पे मैं कुछ खरबूजा का बीज लिया हूँ, जो मगज़ बोलते हैं, वो थोड़ा सा ली हूँ। अभी आप देखिए कितना हमारा तेल बच गया है। बिल्कुल दो से तीन चम्मच तेल हम लोगों का यहाँ पे यूज हुआ है। और चाशनी भी जो है हम लोग चीनी का भी यहाँ पे यूज़ नहीं करने वाले हैं, चीनी का वेस्ट क्यों करेंगे। अभी मैं जो दो दिन पहले जलेबी बनाई थी उसका चाशनी मेरे पास स्टॉक है। ये देखिए, ये जलेबी में येलो कलर थोड़ा सा डाल के बनाई थी, इसीलिए वो येलो कलर है। और हमारा बर्फ़ी भी जो बनने वाला है वो भी येलो कलर बनने वाला है। यहाँ पे एक कढ़ाई में ले ली हूँ और चाशनी जो है एक कप के आसपास इसको डाली हूँ। जो चाशनी है हम लोगों का अच्छे से मतलब जितना हमको चाहिए वो थिकनेस में है। और हाथ में सिर्फ चिप चिपचिपाहट आना चाहिए, इसमें कोई तार वगैरह हमको बनाना नहीं है। और ये देखिए कितना झटपट से बन के रेडी है, हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी चाशनी हम लोगों के पास बन के है। अब ये जो चाशनी है हम फेंकेंगे क्यों, उसको काम पे लगा देंगे। और यहाँ पे ये ठंडा हो चुका है तो इसको मैं दो बैच करके पल्स मोड में उसको पी, पीस लूँगी। थोड़ा सा मतलब महीन पीसेंगे, मतलब इतना भी महीन नहीं है जो पेस्ट बन जाएगा।
लेकिन इतना भी बड़ा बड़ा दाना नहीं रखेंगे, नहीं तो जो चाशनी है उसका अंदर अच्छे से जाएगा नहीं, किसी जगह में जाएगा जो पाउडर हो है तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए हम उसको पल्स मोड में धीरे धीरे चलाते चलाते बंद करते करते उसको पीस लेंगे। और बाकी जो है वो थोड़ा सा मेरा ये बड़ा पीस रह गया है, इसको इसलिए मैं छोटा पीस करके उसको भी उसी तरह से पीस लूँगी। ये और एक चीज़ मैं यहाँ पे बोलने वाली हूँ, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, लास्ट तक अगर आप बने रहिए तो पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है एक एक वीडियो बनाने में, और आपका लाइक जो है वो थोड़ा मुझे मोटिवेट करता है और मैं कुछ रेसिपी आप लोगों के पास लेके आऊँ और थोड़ा सा मोटिवेशन मुझे मिलता है वहाँ से। तो चलिए ये भी हम लोगों का पाउडर बन के रेडी है। अभी दोबारा से हम जो पैन में यहाँ पे फ्राई की थी जो चना दाल का बड़ा को, वो पैन को बैठा के उसको, इसको और थोड़ा सा भुनेंगे। यहाँ पे मैं दो टेबल स्पून मेरा तो थोड़ा ज़्यादा हो गया घी तो मैं बाद में उसको निकाल दी। आप एक टीस्पून, एक टेबल स्पून जैसे घी डालने से हो जाएगा ये एक कटोरा पाउडर के हिसाब से। और मैं इसको थोड़ा सा भूनूँगी, बाकी जो कसर रह जाएगा, रह गया होगा ये इसको कुक होने में या थोड़ा सा भूनने में, वो इसी टाइम पे भून जाएगा। और थोड़ा जो घी हम लोग डाले हैं, थोड़ा सा घी का फ्लेवर इसके अंदर में चला जाएगा। हलवाई में सब जो मिठाई वगैरह होता है, थोड़ा सा घी का स्मेल होता है, तो वो बाद में क्या करते हैं ना, घी थोड़ा सा उसमें डाल देते हैं, इसीलिए वो थोड़ा सा घी का स्मेल वगैरह आता रहता है। तो हम लोग यहाँ पे जो ऐसे ही थोड़ा सा भून लेंगे और मैं जो मगज़ था वहाँ पे भी डाल के उसको थोड़ा सा फ्राई कर ली हूँ। अभी उसको साइड कर लेंगे। अभी मैं यहाँ पे जो चाशनी वाला कढ़ाई है दोबारा से बैठा दिया हूँ, क्योंकि थोड़ा सा ठंडा हो गया था। ये थोड़ा सा बॉयल आ गया है अभी। अभी जो हम फ्राई करके रखे थे घी में वो चना दाल के पाउडर को, इसको यहाँ पे मैं ऐड कर दे रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे एक मैं अपना एक्सपेरिमेंट की थी, जो कि बर्फ़ी बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी बना, सब घर में खा के बहुत मतलब पसंद किए। ये जो नारियल का पाउडर बोल सकते हैं, नारियल का बुरादा बोल सकते हैं, या डेसिकेटेड कोकोनट जो मार्केट से अवेलेबल है वो भी आप बोल सकते हैं। इसको मैं यहाँ पे डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। वो चाशनी हमारा जो चना दाल का पाउडर जो बना हुआ था और नारियल जो बना हुआ था उसके अंदर ऑब्जर्व अच्छे से कर लिया है। अभी थोड़ी देर के लिए उसको ढक के छोड़ देंगे, थोड़ा सा और थोड़ा सा उसको अंदर चाशनी अच्छे से चले जाए।
अभी मैं यहाँ पे एक प्लेट लेके उसको ऑयल घी से ग्रीस कर लिया हूँ। आप यहाँ पे कुछ भी बर्फ़ी मोल्ड भी ले सकते हैं, केक टिन भी ले सकते हैं, लेकिन मैं मैं आज ये प्लेट में बना के दिखा रही हूँ। अभी प्लेट में मैं सारा मिक्सचर को ट्रांसफ़र करके उसको ऐसे स्पैचुला से सेट कर दी हूँ, स्क्वायर शेप दे दी हूँ और थोड़ा सा साइड से स्पैचुला से उसको थोड़ा सा टैप टैप करके उसको थोड़ा सा प्रेस करके अच्छे से उसको एक शेप दे देंगे। और अगर आप लोगों के पास ऐसे स्पैचुला नहीं होगा तो आप जो कटोरी होता है उसका पीछे वाला साइड में भी थोड़ा सा घी लगा के उसको ऐसे अच्छे से दबा दबा के उसको अच्छे से सेट कर देंगे। तो थोड़ा सा शेप में आने से अच्छा लगेगा। और यहाँ पे कुछ भी ड्राई फ्रूट्स आप काट के डाल सकते हैं। मेरे पास वो सिल्वर वर्क था, इसलिए मैं उसके ऊपर थोड़ा सा लगा दी हूँ। ड्राई फ्रूट्स चाहने से भी आप लोग ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं। ये देखिए हमारा कितना झटपट से बन के रेडी हो गया मतलब पंद्रह बीस मिनट लगा है टोटल टाइम। तो देखिए कितना अच्छे से सेट हो गया है। अभी मैं थोड़ी देर के लिए इसको फ्रीज़ में रख दी हूँ और फ्रिज से अभी निकाल के मैं इसको काट दी हूँ। पूरा परफेक्ट शेप से कटा है, कुछ भी टूटा हुआ नहीं है, शेप बिल्कुल पूरा परफेक्ट है। काटने वाला जो था मैं कैमरा ऑन करना भूल गई थी। अभी देखिए कितना मतलब मॉइस्ट है, कितना अच्छे से तोड़ने से वो टूट भी जाता है और अंदर से आप देख सकते हैं पूरा दानेदार भी है। ये जो हम लोग नारियल डाले हैं उसकी वजह से ये मॉइस्ट भी है और अंदर से दानेदार है और खाने में भी बहुत टेस्टी इसीलिए लगा है।
तो फ्रेंड्स आ, आप भी इस बार नवरात्रि में खुद से घर में बना के माँ के पास ज़रूर प्रसाद लगाइए, माँ बहुत खुश हो जाएँगे। और मेरा रेसिपी अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.